अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को अपने प्यारों के साथ खुश व आबाद रखे। शुरू अल्लाह के नाम से जो हमें सत्तर माहों से ज़्यादा प्यार करता है। तो आज आप लोगों के लिए singhare की रेसिपी लेके आई हूँ। singhada हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, ख़ासकर उन बच्चियों और औरतों के लिए जिनकी कमर में पेन होता है। तो singhada ज़रूर खाना चाहिए। सीज़न की कोई भी चीज़ अल्लाह ताला ने जो हमें दी हुई है, जो हमें अता की हुई है, वो हमारे फ़ायदे के लिए अता की हुई है। तो हम singhada अगर उस तरीके से नहीं खा सकते हैं तो ये ज़बरदस्त टेस्टी सी Ghugni बना के खाएंगे, जो कि हमारे लिए फ़ायदा पहुंचाने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टफुल भी है। तो यहाँ पे देखिए singhada हमने लिया हुआ है। तो आजकल ये ताज़े singhade मार्केट में आए हुए हैं, जो कि काफ़ी नरम मुलायम से होते हैं। Ghugni के लिए हमें इन्हीं सिंघाड़ों की ज़रूरत होती है, जो कि हम इस तरीके से कट करें तो आसानी से कट जाए ना, उन्हीं की singhare की Ghugni ज़्यादा अच्छी लगती है। तो देखिए इस तरीके से हम छीलेंगे इसको, ऊपर का हिस्सा कट करेंगे और फिर आसानी के साथ ये छिल जाता है। और इसको भी साफ़ कर लेंगे तो Ghugni थोड़ा फ्रेश अच्छी सी बनेगी। तो देखिए यहाँ पे एक हमने छील लिया है। और यहाँ पे देखिए ये जो हम चाकू लगाते हैं जो नहीं कटता है, इस तरीके से इसका इस्तेमाल हम नहीं करेंगे इस Ghugni में। इस तरीके से चाकू लगाने के साथ ही जो कट जाता है आसानी के साथ, इसका हम इस्तेमाल करेंगे। देखिए इस तरीके से आसानी से जो छिल रहा है ना, उसका हम इस्तेमाल करने वाले हैं। और इसी तरीके के एक ही जैसा लेके आप छीलेंगे तो आपकी Ghugni बिल्कुल अच्छी सी एक ही जैसी बनेगी। तो इसी तरीके से छील के आपने सभी singhare को तैयार कर लेना है। तो आप एक किलो singhare की Ghugni इस वक्त हम बनाएंगे। एक किलो singhare की Ghugni बस दो लोगों के लिए काफ़ी होगी, क्योंकि singhada जब हम छीलते हैं ना तो थोड़ा कम होता है, फिर जब हम उसे पकाते हैं तो वो और कम हो जाता है। तो देखिए अभी हमने यहाँ पे एक बड़े प्लेट में इस तरीके से अभी छील के इसको रख लिया है। इसको अच्छे से धुल भी लिया है, छीलने के बाद हमने अच्छे से इसे वाश कर लिया है। और अब हम इसकी Ghugni बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने एक छोटा सा कुकर लिया है जिसमें कि हमने तेल डाल दिया है। देसी घी में अगर बनाएं तो Ghugni ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो आप ना तेल की जगह पे देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही तेल गर्म हुआ है इसमें हमने ज़ीरा डाल दिया है और हमने एक बड़े साइज़ की सब्ज़ मिर्च थी उसको कट करके डाल दिया है। तो सब्ज़ मिर्चें थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि singhada ज़्यादा तीखा अच्छा नहीं लगेगा, तो थोड़ी सी कम ही सब्ज़ मिर्चें डालें। तीखा थोड़ा अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। और अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो बिल्कुल ही स्किप कर दें, काली मिर्च का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा तीखा खाना पसंद करते हैं तो एक सब्ज़ मिर्च डालेंगे तो परफेक्ट इतनी Ghugni हो जाएगी। यहाँ पे हमने नमक डाल दिया है। नमक डाल के जब हम चलाएंगे ना तो ये अपना पानी छोड़ना शुरू कर देगा। singhare का अपना खुद ही पानी होता है, तो इसमें हम एक्स्ट्रा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। singhada अपने ही पानी में पकेगा और फिर उसके बाद बहुत ही अच्छे से गल भी जाएगा, पानी भी एक्स्ट्रा बच जाएगा। देखिए हमने जैसे ही नमक डाला है ना, singhare ने अपना पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। तो थोड़ा सा हम अभी इस तरीके से चला के पकाएंगे एक से दो मिनट तक, उसके बाद हम ढक्कन लगाएंगे।
तो यहाँ पे देखिए अब हम ढक्कन लगा देते हैं और ढक्कन लगा के हमने सात से आठ मिनट तक इसको पकाना है। बहुत ही ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे, नरम मुलायम से singhada है, ये जल्दी पक जाएगा। तो तकरीबन आठ मिनट तक हमने पकाया है, तीन से चार सीटी आ गई थी। तो यहाँ पे देखिए अब हम ढक्कन खोल देंगे और यहाँ पे आप चेक करें, देखिए अभी कितना पानी है। तो singhada जब मुलायम सा होता है ना तो ये काफ़ी ज़्यादा पानी छोड़ता है। तो आपने ना ये देखिए Ghugni बिल्कुल अच्छे से गली हुई है, तो ज़्यादा चलाएंगे नहीं वरना ये टूट जाएंगी। तो आँच को थोड़ा तेज़ करके ना पानी को हम जलाने वाले हैं। उसी के साथ ही इसमें हमने आधा चम्मच चाट मसाले का डाल दिया है टेस्ट को बढ़ाने के लिए। तो यहाँ हल्के हल्के हाथों से चाट मसाले को हम मिक्स कर देंगे और आंच को हम तेज़ रखेंगे ताकि पानी थोड़ा सा खुश्क हो जाए। थोड़ा जूसी सी रहेगी, अच्छी लगेगी, लेकिन एक्स्ट्रा ज़्यादा जो पानी है ना उसको हम खुश्क कर लेंगे। और इसके ऊपर सब्ज़ धनिया हमने डाल दी हुई है, जिससे कि देखिए टेस्ट भी बढ़ेगा और देखने में भी हमारी Ghugni अच्छी लगेगी। तो ज़बरदस्त टेस्टी Ghugni बहुत ही जल्दी से तैयार हो जाती है, बस छीलने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो छील के रात में रख लेंगे आप, तो सुबह सुबह आप ये टेस्टी और मज़ेदार सी Ghugni को एंजॉय कर सकते हैं। तो कहिए कैसी लगी हमारी आज की छोटी सी शेयरिंग, अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कर दें। और यहाँ आई बटन पे क्लिक करें, आपको बहुत ही ज़बरदस्त singhare की ग्रेवी वाली चटपटी सी सब्ज़ी की रेसिपी मिल जाएगी। तो आप लोग उसको ज़रूर चेक करिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है और आप लोगों ने पसंद भी बहुत किया है। तो कमेंट करके अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करिएगा। आपका कमेंट करना, आपका फीडबैक देना हमें बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पे देखिए हमने सर्व कर दिया है। चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें, आपको चैनल पे बहुत ही ज़बरदस्त इजी और टेस्टी रेसिपीज़ मिल जाएंगी। आप चैनल का विज़िट भी कर सकते हैं। और चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो Easy Recipe By Shabina को सब्सक्राइब करके अपना भरपूर प्यार और सपोर्ट दें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप लोगों के रिज़्क में, उम्र में, घरों में, ज़िंदगियों में बरकत अता फ़रमाए। अपनी बहन शबीना को भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह किसी टेस्टी और बहुत ही मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।